नमस्कार दोस्तों, Anita ji ka rasoi में आपका स्वागत है। तो आज हम बनाएंगे patta gobhi और बेसन की सब्जी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सब्जी बनाने के लिए सबसे पहले हमने patta gobhi को छोटे-छोटे पीस में काट दिए हैं और इसे दो पानी अच्छे से साफ कर लिए हैं। अब हमने मिक्सी के जार लिए और इसमें पत्ते गोभी का डालकर पीस लेंगे। अब इसी के साथ में डाल देंगे छिली हुई लहसुन की कलियां। एक प्याज को हमने बारीक से काट लिए हैं और इसे भी डाल देंगे। अब जार का ढक्कन लगाकर बिना पानी डाले हुए इसे हम पीस लेंगे। अब हमने पत्ते गोभी को पीस लिए हैं तो इसे एक हम बड़ा सा बर्तन में निकाल देंगे। अब इसमें डालेंगे दो कप चना के बेसन, एक छोटा चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच मरीच पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर। अब इसमें डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक, एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर। अब इसमें थोड़े-थोड़े पानी डालकर एक मोटा सा घोल बनाकर तैयार करेंगे। अब हमने मोटा सा घोल बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब बेसन को जमाने के लिए अब हम प्लेट में थोड़े से तेल लेंगे और इसे चिकना कर लेंगे। अब हम प्लेट में patta gobhi और बेसन का घोल डाल देंगे। अब इसे चम्मच की सहायता से चिकना कर देंगे। अब हम एक भगोने में दो कप पानी लिए हैं और इसे हाई फ्लेम पर गर्म कर देंगे। अब हम पानी के ऊपर प्लेट को रख देंगे। अब पानी में अच्छे से उबाल आ चुका है तो अब हम आंच को धीमी कर देंगे और इसे ढक देंगे। 10 से 15 मिनट तक अच्छे से पका लेंगे, जिससे बेसन पकने के बाद ऊपर से टाइट हो जाएगा। 15 मिनट बाद हम ढक्कन हटा के चेक कर रहे हैं तो बेसन और पत्ते गोभी का घोल पूरी तरह से टाइट हो चुका है। तो अब गैस का बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे और चलते हैं सब्जी बनाने के लिए। सब्जी बनाने के लिए सबसे पहले हमने गैस पर कढ़ाई रख दिए हैं और इसमें दो बड़े चम्मच सरसों का तेल डालेंगे और हाई फ्लेम पर गरम कर लेंगे। तेल अच्छे से गर्म हो चुका है तो अब इसमें छिली हुई लहसुन के कलियां डाल देंगे। चार मीडियम साइज के प्याज को हमने बारीक से काट लिया और इसे भी डाल देंगे। अब इसे चलाते हुए हाई फ्लेम पर हल्का सा भून लेंगे। प्याज और लहसुन को हमने हल्के से भून लिए हैं तो अब इसे एक हम प्लेट में निकाल लेंगे। अब हमने मिक्सी के जार में प्याज को डालकर दरदरा से पीस लेंगे। बची हुई तेल में हम सब्जी बनाएंगे तो इसमें और डालेंगे एक छोटा चम्मच सरसों का तेल। अब इसमें डालेंगे दो तेजपत्ता। अब इसमें हम दो लाल मिर्चा को तोड़ के डाल देंगे। एक टमाटर को हमने छोटे-छोटे पीस में काट लिए हैं और इसे भी डाल देंगे और चलाते हुए हल्का सा भून लेंगे। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच मरीच पाउडर, हाफ चम्मच लाल मिर्च पाउडर। पहले से हमने बेसन और पत्ते गोभी में नमक डाले हैं तो अब इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच नमक, एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच हींग। मसाला को भूनने के लिए अब इसमें डाल देंगे एक कप पानी। मसाले को तीन से चार मिनट के लिए चलाते हुए धीमी आंच पर अच्छे से भून लेंगे।
मसाले को भूनते हुए चार मिनट हो चुका है तो अब इसमें डाल देंगे पीसी हुई प्याज। अब इस सारी चीज़ों को चलाते हुए दो मिनट के लिए और भून लेंगे।
अब देख ही पा रहे हैं कितने अच्छे से मसाले भुना चुका है और तेल सेपरेट होने लग रहा है। तो अब इस वक्त हम डाल देंगे एक कप पानी। अगर आपको थोड़ा ग्रेवी ज़्यादा चाहिए तो पानी डेढ़ कप डाल सकते हैं।
अब इसमें डाल देंगे बारीक कटी हुई हरा धनिया। अब ये सारी चीज़ों को चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर देंगे और ढक देंगे। आप देख ही पा रहे हैं कि कैसे बर्फ़ी के तरह ही जम चुका है। तो अब इसे एक हम प्लेट में निकाल लेंगे।
अब इसे हम छोटे छोटे चरकोर पीस में कट कर लेंगे।
मसाले में अच्छे से उबाल आ गया है तो अब एक एक पीस हम मसाले के अंदर डाल देंगे। अब इसे चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर देंगे और ढककर एक से दो मिनट के लिए पका लेंगे।
लीजिए, अब हमारी सब्जी बनकर तैयार है। आप इसे रोटी, पराठे या चावल के साथ खाइए और हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए कि मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी। अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगे तो मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में नए रेसिपी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।